तो क्या हाल है मेरे भाइयों के, सब बढ़िया है ना? यार मैंने रिसेंटली एक वीडियो अपलोड करी थी, शायद आपको उसकी नोटिफिकेशन नहीं मिली है और मेहनत बड़ी करी थी भाई ने वीडियो पे, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, एक बार वीडियो ज़रूर देख लेना और जैसी भी लगे कमेंट करके बताना ज़रूर, because जब भी हम कोई नया प्रोडक्ट रिव्यू करते हैं तो आपका फीडबैक देख के अच्छा लगता है। आज हम कर रहे हैं पूरा डिटेल में Camera Comparison Samsung A33 का iQOO Neo 6 के साथ। iQOO Neo 6 आपको काफ़ी पसंद भी आ रहा है और काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे इस वीडियो के लिए। Samsung A33 में 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है with optical image stabilization, 8 megapixel ultra wide angle lens है, 5 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर है और 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर है। iQOO Neo 6 में 64 मेगापिक्सल का है प्राइमरी सेंसर, OIS दी गई है प्राइमरी सेंसर में, 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड है और यहाँ पे 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर भी दिया गया है, डेप्थ सेंसर इसमें नहीं मिलता। मैंने काफ़ी सारी पिक्चर्स कैप्चर कर ली हैं, आप बस वीडियो को पूरे एंड तक देख लेना, आपके मैं सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ यार सपोर्ट कर दिया करो, 8 लाख सब्सक्राइबर करा दो जल्दी से और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। गाइस ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं डे लाइट कंडीशंस में 1080p 30 FPS पे और इस टाइम पे डायरेक्ट सनलाइट आ रही है। स्टिल दोनों फ़ोन के कैमरास एक्सपोजर काफ़ी अच्छे से एडजस्ट कर लेते हैं, ना मेरा फेस ओवर एक्सपोज हो रहा है ना मेरी टी शर्ट ओवर एक्सपोज हो रही है, तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी। इवन डायनामिक रेंज भी डिसेंट कैप्चर कर लेते हैं दोनों फ़ोन के कैमरास। Samsung A33 को एडवांटेज मिलता है कि इसके फ्रंट कैमरा से आप 4K videos भी रिकॉर्ड कर सकते हो, लेकिन iQOO Neo 6 के फ्रंट कैमरा से आप 4K videos record नहीं कर सकते, बस 1080p तक का ही ऑप्शन है। iQOO Neo 6 में वैसे 16 मेगापिक्सल का है फ्रंट कैमरा और Samsung A33 में 13 मेगापिक्सल है फ्रंट कैमरा। अब एक बार सनलाइट से मैं थोड़ा शेडोज़ में आ जाता हूँ। एक्सपोजर तो अच्छे से एडजस्ट कर रहे हैं वैसे। 1080p 30 FPS पे Samsung A33 में इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन वर्क करती है, लेकिन iQOO Neo 6 के फ्रंट कैमरा में किसी भी तरह की वीडियो स्टेबलाइजेशन नहीं दी गई है और प्राइस को अगर मैं कंसिडर करूँ तो मैं इस बात से डिसअपॉइंटेड हूँ। एक बार मैं आपको भाग के दिखा रहा हूँ। अरे भाई साहब, iQOO Neo 6 में आप देख ही सकते हो बैकग्राउंड में पूरी दुनिया हिल गई है। Samsung A33 की वीडियो स्टेबलाइजेशन काफ़ी अच्छी है, वीडियो काफ़ी स्टेबल है। वेल फर्स्ट सेल्फी, इसमें डायरेक्ट सनलाइट आ रही है मेरे फेस पे और दोनों फ़ोन के कैमरास ने एक्सपोजर काफ़ी अच्छे से एडजस्ट करा है। मेरा फेस बिल्कुल भी ओवर एक्सपोज नहीं हो रहा है दोनों पिक्चर्स में। कलर कॉन्ट्रास्ट का थोड़ा सा डिफरेंस है, पता नहीं क्यों, बट iQOO Neo 6 में जो कलर कॉन्ट्रास्ट है वो मुझे थोड़ा वियर्ड सा लगा। मतलब Samsung A33 में बैकग्राउंड में और फोरग्राउंड में काफ़ी नेचुरल कलर्स देखने को मिले हैं। iQOO Neo 6 में चाहे बैकग्राउंड में आप स्काई के कलर्स देख लो या मेरी टी शर्ट का कलर ना थोड़ा और नेचुरल हो सकता था। अगर मैं जूम करूँ तो फेस पे तो दोनों पिक्चर्स में डिटेल्स इनफ है, लेकिन मेरी टी शर्ट पे जो टेक्स्ट है वो Samsung A33 में थोड़ा ज़्यादा शार्प है। इनफैक्ट इस सैम्पल शॉट में भी बैकग्राउंड में जो लीव्स के कलर हैं वो ज़्यादा नेचुरल कैप्चर करे हैं Samsung A33 ने, और बैकग्राउंड में डिटेल्स भी Samsung की इमेज में बेटर है iQOO Neo 6 में।
बैकग्राउंड थोड़ा सा सॉफ्ट है, डिटेल्स थोड़ी बेटर हो सकती थी, लेकिन फोरग्राउंड में दोनों पिक्चर्स में डिटेल्स इनफ है। इनफैक्ट iQOO Neo 6 की इमेज थोड़ी सी बेटर एक्सपोज्ड आई है मेरे फेस की तरफ आप देखोगे तो स्किन टोन्स भी जिस वजह से थोड़ी सी ज़्यादा नेचुरल लग रही हैं। ये सेम इमेज मैंने पोर्ट्रेट मोड ऑन करके भी कैप्चर करी और बेसिकली ये शेडोज में कैप्चर करी है इमेज। अगेन iQOO Neo 6 की इमेज ओवरऑल बेटर एक्सपोज्ड आई है, तो हाईलाइट्स बेटर मेंटेन्ड है थोड़ी iQOO की इमेज में। अब जब डायरेक्ट सनलाइट आ रही है तो मैं नोटिस कर रहा हूँ कि Samsung A33 image को थोड़ा बेटर प्रोसेस कर पाता है। ओवरऑल जो कलर्स है वो वेल मेंटेन्ड है, थोड़े से वियर्ड कलर्स देखने को मिल रहे हैं iQOO Neo 6 में। और आप ये जो टेक्स्ट लिखा है मेरी टी शर्ट पे इसकी तरफ देखोगे ना तो ये थोड़ा सा ओवर एक्सपोज भी हो रहा है, where as Samsung direct sunlight में भी काफ़ी अच्छे से एक्सपोजर एडजस्ट कर रहा है। बाकी दोनों पिक्चर्स में थोड़ी सी स्मज्ड एजेस देखने को ज़रूर मिली हैं, तो एज डिटेक्शन थोड़ा सा और बेटर हो सकता था। वेल, ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं डे लाइट कंडीशंस में ही, ten eighty p thirty F P S पे सनलाइट भी है और डायनामिक रेंज में नोटिस कर रहा हूँ कि दोनों फ़ोन के कैमरास थोड़ी एवरेज कैप्चर कर रहे हैं। बाकी एक्सपोजर एडजस्ट करने में एज सच ज़्यादा टाइम नहीं लगाते हैं दोनों फ़ोन के कैमरास। मेन सब्जेक्ट की तरफ आप नोटिस करोगे तो कलर कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा नेचुरल देखने को मिल रहा है Samsung A33 में। मेरी टी शर्ट का कलर ज़्यादा नेचुरल है, इवन वॉल पे भी आप देखोगे तो कलर्स थोड़े से म्यूटेड है iQOO Neo 6 में। तो कलर कॉन्ट्रास्ट मुझे ओवरऑल सैमसंग का बेटर लग रहा है और ऑटो फोकस काफ़ी फास्ट है, प्रॉपरली वर्क कर रहा है दोनों फ़ोन्स में। Ten eighty p thirty F P S पे ओ I S work करती है, तो मैं इस टाइम पे भाग रहा हूँ और दोनों ही फ़ोन की वीडियो स्टेबलाइजेशन मुझे एक्चुअली में काफ़ी अच्छी लग रही है। लेकिन फोर के थर्टी एफ पी एस पे Samsung A33 में वीडियो स्टेबलाइजेशन वर्क नहीं करती है और iQOO Neo 6 की वीडियो अभी भी काफ़ी स्टेबल है। गाइज, इन दोनों ही फ़ोन्स के प्राइमरी कैमरा से आप काफ़ी शार्प मैक्रो शॉट्स कैप्चर कर सकते हो। अब स्प्रिंग रोल का जो एक्चुअल कलर होता है उसका एक आइडिया आपको ऑलरेडी होगा। Samsung A33 में स्प्रिंग रोल का एक्चुअल कलर प्रॉपरली कैप्चर करा है कैमरा ने, colour contrast close to reality है। iQOO Neo 6 में कलर्स थोड़े से ज़्यादा ही बूस्टेड है, बट हाँ डिटेल्स दोनों पिक्चर्स में इनफ है। इनफैक्ट इस मैक्रो शॉट में भी जो एक्चुअल रेड कलर है ना बोर्ड पे, वो Samsung A33 ने प्रॉपरली कैप्चर करा है। काफ़ी रिच रेड कलर देखने को मिला है। इवन जो ब्लैक्स हैं वो भी ज़्यादा डीप देखने को मिले हैं Samsung A33 की इमेज में। और ये आप टेक्सचर देख रहे हो, ये भी ज़्यादा शार्प है सैमसंग की इमेज में, तो मेरे को ये बेटर लगी है क्लियरली इमेज। अब कलर्स का डिफरेंस आपको इस सैम्पल शॉट में भी पता चल जाएगा। ये बेसिकली एक मैक्रो शॉट तो नहीं है, लेकिन मोमोज का जो एक्चुअल क्रीम कलर है वो Samsung A33 ने प्रॉपरली कैप्चर करा है। iQOO Neo 6 ना कलर्स को ज़्यादा ही बूस्ट कर रहा है, थोड़ा सा ना येलोइश शेड आ गया है मोमोज का। इवन बैकग्राउंड में जो टेबल का कलर है उसको भी काफ़ी बूस्ट कर दिया है। मुझे पता है कई लोगों को थोड़े बूस्टेड कलर्स पसंद आते हैं, बट स्पेशली जब हम फूड या मेन सब्जेक्ट की इमेज कैप्चर करते हैं तो जो क्लोथ्स के एक्चुअल कलर होते हैं ना, वो अगर कैमरा नेचुरल कैप्चर नहीं कर पाता तो थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट होती है। मैं एक चीज़ आपको और बता देता हूँ कि स्मार्टफोन के कैमरास की जो कलर साइंस है, जो कलर्स एल्गोरिदम है ना, वो थोड़ा सा डिपेंड करता है कि आप किस सिनेरियो में इमेज कैप्चर कर रहे हो। अब जैसे कि ये बेसिकली मैंने डायनामिक रेंज चेक करने के लिए सैंपल शॉट कैप्चर करा है, यहाँ पे प्लांट्स है, स्काई है, तो थोड़े से बूस्टेड कलर्स प्रोड्यूस करे हैं सैमसंग A33 ने। अब आपको लगेगा कि मैं बायस्ड हो रहा हूँ, बट मुझे पर्सनली यहाँ पे थोड़े से बूस्टेड कलर प्लांट्स के और स्काई के Samsung A33 के एक्चुअली में काफ़ी आई प्लीजिंग लग रहे हैं। इवन अगर आप डार्क एरियाज शेडोज में देखोगे तो क्लियरली सैमसंग की इमेज बेटर एक्सपोज्ड आई है। कुछ कुछ एरियाज में थोड़ी सनलाइट भी आ रही है और वो एरियाज दोनों ही पिक्चर्स में ओवर एक्सपोज नहीं हो रहे हैं। नेक्स्ट सैंपल शॉट में ऐसा ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों कैमरास ने डायनामिक रेंज अच्छी कैप्चर करी है, डार्क एरियाज वेल एक्सपोज्ड आए हैं, लेकिन सैमसंग की इमेज में अब जो प्लांट्स का कलर है ना वो थोड़ा सा मुझे ज़्यादा बूस्टेड लग रहा है। तो यहाँ पे मेरे को iQOO Neo 6 में कलर्स थोड़े से नेचुरल लग रहे हैं, लेकिन जो फ्लोर का कलर है वो थोड़ा सा म्यूटेड आया है iQOO Neo 6 में। सैमसंग में मुझे फ्लोर के कलर्स देखने में ज़्यादा आई प्लीजिंग लग रहे हैं। वेल, ये इमेज मैंने स्पेशली कैप्चर इसलिए करी है because building के ऊपर डायरेक्ट सनलाइट आ रही है और कई बार क्या होता है कि जो बिल्डिंग होती है वो डायरेक्ट सनलाइट की वजह से ओवर एक्सपोज हो जाती है, लेकिन दोनों फ़ोन के कैमरास ने एक्सपोजर काफ़ी अच्छे से एडजस्ट करा है। इमेज को जूम कर रहा हूं तो डेफिनेटली कलर कॉन्ट्रास्ट का थोड़ा सा डिफरेंस ज़रूर है, लेकिन डिटेल्स दोनों ही पिक्चर्स में इनफ देखने को मिली है। अब इस सैंपल शॉट में कलर कॉन्ट्रास्ट को ना थोड़ा ध्यान से नोटिस कर लो दोनों ही पिक्चर्स में, because ये सेम इमेज मैंने अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस से भी कैप्चर करी है और iQOO Neo 6 में ना थोड़ी वार्म टोन ज़्यादा देखने को मिली है, थोड़ा सा येलोइश टिंट है। इवन Samsung A33 में ना कूल टोन होने की वजह से कलर्स तो डेफिनेटली देखने में काफ़ी बेटर लग रहे हैं और जो डार्क एरियाज हैं वो भी स्लाइटली बेटर एक्सपोज्ड हैं, तो डायनामिक रेंज भी बेटर देखने को मिली है और wider field of view capture कर लेता है Samsung A33 का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, तो क्लियरली सैमसंग का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस मुझे बेटर लगा है। अब फाइनली बात कर लेते हैं कुछ पोर्ट्रेट शॉट्स की, और ये वाला सैंपल शॉट ना मैंने एक्चुअली मैं काफ़ी ट्रिकी कंडीशन में कैप्चर करा है because main subject के साथ में मतलब सेम फोकल लेंथ पे कुछ प्लांट्स भी हैं और दोनों फ़ोन के कैमरास ने सरप्राइजिंगली काफ़ी अच्छे से एजेस को डिटेक्ट करा है और बैकग्राउंड में डिफ्रेंशिएट करा है। मेन सब्जेक्ट पे डायरेक्ट सनलाइट भी आ रही है, लेकिन दोनों फ़ोन के कैमरास ने एक्सपोजर काफ़ी अच्छे से एडजस्ट करा है और डिटेल्स मतलब कमाल की देखने को मिली है। दोनों ही पिक्चर्स काफ़ी शार्प है, लेकिन Samsung A33 में मेरी टी शर्ट का कलर ओवर सैचुरेटेड है। iQOO Neo 6 में जो टी शर्ट का कलर है वो क्लोज टू रियलिटी है। इवन इस सैंपल शॉट में भी मैं नोटिस कर रहा हूँ iQOO Neo 6 में मेरी टी शर्ट के कलर्स ज़्यादा नेचुरल है, काफ़ी अच्छे से मेंटेन करा है टी शर्ट के कलर्स को।
और डायरेक्ट सनलाइट आ रही है अगेन इस सैंपल शॉट में। अगेन दोनों फ़ोन के कैमरास ने एक्सपोजर को काफ़ी अच्छे से एडजस्ट करा है और इस सैंपल शॉट में एज सच मेरी टी शर्ट के कलर्स भी काफ़ी सिमिलर देखने को मिले हैं दोनों ही पिक्चर्स में और दोनों फ़ोन के कैमरास एजेस भी काफ़ी अच्छे से डिटेक्ट कर रहे हैं, बैकग्राउंड ब्लर भी काफ़ी नेचुरल है। तो पोर्ट्रेट शॉट्स मुझे काफ़ी पसंद आए दोनों ही फ़ोन्स के। अब लो लाइट में मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ten eighty p thirty F P S पे। आप देख सकते हो फ्रेम में काफ़ी लाइट्स हैं जो दोनों ही वीडियोस में ओवर एक्सपोज हो रही हैं। इस प्राइस सेगमेंट के फ़ोन्स थोड़ा स्ट्रगल करते हैं लाइट्स को कंट्रोल करने में, प्रॉपरली एडजस्ट करने में। बाकी कलर्स दोनों वीडियोस में डिसेंट देखने को मिल रहे हैं और नॉइज़ भी ऐसा सच बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ी सी तो है, लेकिन ठीक है, वीडियो क्वालिटी थोड़ी सी बेटर होती तो और अच्छा होता। अब लो लाइट में आ गया था तो मैंने दोनों कैमरास में नाइट मोड अनेबल कर लिया है। एंड गाइस यहाँ पे क्लियर विनर iQOO Neo 6 है, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक तो आप नोटिस करोगे कि दोनों पिक्चर्स में से जो कलर कॉन्ट्रास्ट है वो ज़्यादा नेचुरल कैप्चर करा है iQOO Neo 6 ने, इमेज बेटर एक्सपोज्ड भी आई है। इवन दो दोनों ही पिक्चर्स में फ्रेम्स में जो लाइट है वो थोड़ी थोड़ी ओवर एक्सपोज ज़रूर हो रही है, बट ओवरऑल जो कलर कॉन्ट्रास्ट है वो सभी पिक्चर्स में मैं नोटिस कर रहा हूँ कि ज़्यादा नेचुरल देखने को मिला है iQOO Neo 6 में और इमेज ना ओवरऑल बेटर एक्सपोज्ड भी आई है iQOO Neo 6 में। अगर आप ये टेक्स्ट की तरफ देखोगे तो क्लियरली डिटेल्स भी बेटर कैप्चर करी है iQOO Neo 6 ने। हाँ, एज सच ज़्यादा नॉइस दोनों ही पिक्चर्स में देखने को नहीं मिली, जो अच्छी बात है। अब इस सैंपल शॉट को देख के आप ये मत सोचना कि iQOO Neo 6 में ग्रीनिश टिंट ज़्यादा देखने को मिला है। मैं आपको बता देता हूँ कि बैकग्राउंड में कुछ ग्रीन लाइट्स ऑन थी, जिसकी वजह से दोनों ही पिक्चर्स में थोड़ा ग्रीन कलर ज़्यादा देखने को मिला है। और iQOO Neo 6 ने इस ग्रीन कलर को काफ़ी अच्छे से मेंटेन करा है बैकग्राउंड में। इवन अगर आप रोड की तरफ देखोगे ना तो जो टेक्सचर है रोड का वो ज़्यादा शार्प है iQOO Neo 6 की इमेज में। अब ये इमेज मैंने फ्लैश ऑन करके कैप्चर करी है। iQOO Neo 6 में फ्लैश ज़्यादा स्प्रेड होती है, जिसकी वजह से फोरग्राउंड और बैकग्राउंड ज़्यादा वेल लिट आया है। Samsung A33 में जो फ्लैश है वो मेन सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस करती है, इसीलिए बैकग्राउंड थोड़ा ज़्यादा डार्क है। बट गाइस यहाँ पे ना थोड़ा पर्सनल प्रेफरेंस पे डिपेंड करता है। मुझे पर्सनली मेरी टी शर्ट के जो कलर्स हैं वो ज़्यादा नेचुरल लगे हैं Samsung A33 की इमेज में, मतलब ज़्यादा रियलिस्टिक है कलर्स। इवन मेरी स्किन टोन्स भी मुझे पर्सनली थोड़ी ज़्यादा बेटर लग रही है सैमसंग की इमेज में। बट ओवरऑल लो लाइट में iQOO Neo 6 का कैमरा बेटर परफॉर्म करता है। डे लाइट में रेयर कैमरा मुझे ओवरऑल Samsung A33 का बेटर लगा है। हाँ, iQOO को एक एडवांटेज मिलता है कि फोर के थर्टी एफ पी एस पे स्टेबल वीडियोस आप रिकॉर्ड कर सकते हो। बाकी फ्रंट कैमरा भी मुझे Samsung A33 का ही बेटर लगा है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको भाई का कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिया करो। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Till then you guys have a great day.